Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज की क्लास में हम बिल्कुल शुरुआत से अंग्रेजी बोलना सीखेंगे। तो गाइस, यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि प्रतिदिन के वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। और यदि वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए चलते हैं कुछ इंपॉर्टेंट सेंटेंसों की तरफ। मुझे लगता है, यदि आपको किसी से ये कहना है कि मुझे लगता है तो आप इंग्लिश में कहेंगे I think. मुझे लगता है, I think. मुझे लगता है, I think. Next sentence है मुझे नहीं लगता। यदि आपको किसी से ये कहना है कि मुझे नहीं लगता तो आप इंग्लिश में इस प्रकार कहेंगे I don't think. मुझे नहीं लगता, I don't think. मुझे नहीं लगता। नेक्स्ट सेंटेंस है मैंने बताया। यदि आपको किसी से ये कहना है कि मैंने बताया तो आप सिंपली इंग्लिश में ये कहेंगे I told. मैंने बताया, I told. मैंने बताया। नेक्स्ट सेंटेंस है किसने बताया। यदि आपको किसी से ये कहना है कि किसने बताया, अक्सर हम बोलते ही रहते हैं किसने बताया, तो हम इंग्लिश में कहेंगे who told. किसने बताया, who told. किसने बताया। नेक्स्ट है मुझे दो। यदि हमें किसी से ये कहना है कि मुझे दो, अक्सर हम इस सेंटेंस को दिन में कई बार बोलते हैं मुझे दो, तो हम इंग्लिश में कहेंगे गिव मी। मुझे दो, गिव मी, मुझे दो। नेक्स्ट है उसे दो। यदि हमें किसी से ये कहना है कि उसे दो तो हम इंग्लिश में कहेंगे गिव हिम। उसे दो, गिव हिम, उसे दो। नेक्स्ट सेंटेंस है मुझे मत दो। यदि आपको किसी से ये कहना है कि मुझे मत दो तो आप इंग्लिश में कहेंगे don't give me. मुझे मत दो, don't give me, मुझे मत दो। आप कहाँ हैं? अक्सर हम इस सेंटेंस को कई बार बोलते हैं किसी से भी कि आप कहाँ हैं, तो हम इंग्लिश में कहेंगे वेयर are you. आप कहाँ हैं, वेयर are you, आप कहाँ हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है मैं घर पर हूँ। यदि हमें किसी से ये कहना है कि मैं घर पर हूँ या हम किसी को बता रहे होते हैं तो हम इंग्लिश में कहेंगे I am at home. मैं घर पर हूँ, I am at home, मैं घर पर हूँ। नेक्स्ट है मुझे यह पसंद है। यदि हमें किसी से कहना है कि मुझे यह पसंद है तो हम इंग्लिश में कहेंगे I love it. मुझे यह पसंद है, I love it, मुझे यह पसंद है। नेक्स्ट सेंटेंस है मैं परेशानी में हूँ। जब हम किसी को बताते हैं कि मैं परेशानी में हूँ तो हम इंग्लिश में कहेंगे I am in trouble. मैं परेशानी में हूँ। I am in trouble. मैं परेशानी में हूँ। दूध ख़त्म हो गया है। जब हम किसी को बता रहे होते हैं कि दूध ख़त्म हो गया है तो हम इंग्लिश में कहेंगे the milk has run out. दूध ख़त्म हो गया है। The milk has run out. दूध ख़त्म हो गया है। आटा ख़त्म हो गया है। हम इस सेंटेंस को अक्सर कई बार बोलते हैं, हमारे घर आटा ख़त्म हो जाता है तो तो हम इंग्लिश में कहेंगे the flour has run out. आटा ख़त्म हो गया है। The flour has run out. आटा ख़त्म हो गया है। नेक्स्ट है, खाना ख़त्म हो गया है। यदि हमें किसी को बताना है कि खाना ख़त्म हो गया है तो हम इंग्लिश में कहेंगे the food has run out. खाना ख़त्म हो गया है। The food has run out. खाना ख़त्म हो गया है। नेक्स्ट सेंटेंस है, मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई है। यदि हमें किसी को बताना है कि मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई है तो हम इंग्लिश में कहेंगे I have run out of phone battery. मेरे फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई है। I have run out of phone battery. मेरा नेट ख़त्म हो गया है। यदि आपको किसी को ये बताना है कि मेरा नेट ख़त्म हो गया है तो आप इंग्लिश में बताएंगे I have run out of data. मेरा नेट ख़त्म हो गया है। I have run out of data. मेरा नेट ख़त्म हो गया है। नेक्स्ट है, अपना ख्याल रखना। यदि आप किसी को ये कहना चाहते हैं कि अपना ख्याल रखना तो आप इंग्लिश में कहेंगे टेक केयर। अपना ख्याल रखना, टेक केयर। अपना ख्याल रखना, टेक केयर। नेक्स्ट सेंटेंस है, तुम बहुत खूबसूरत हो। यदि आपको किसी को ये कहना है कि तुम बहुत खूबसूरत हो तो आप इंग्लिश में कहेंगे you are so beautiful. तुम बहुत खूबसूरत हो। You are so beautiful. तुम बहुत खूबसूरत हो। हमारा अगला सेंटेंस, मैं हमेशा आपके साथ हूँ। यदि आपको किसी से ये कहना है कि मैं हमेशा आपके साथ हूँ तो इंग्लिश में कहेंगे I am always with you. मैं हमेशा आपके साथ हूँ। I am always with you. मैं हमेशा आपके साथ हूँ।
तो गाइस I hope आज की क्लास आपको पसंद आई हो। यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Okay friend, thanks for watching this video. मिलते हैं हम अब अगली क्लास में ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।